और कोरोना पर अपडेट ले लेते हैं, हम राज जे अनुसार भी बात कर रहे हैं, जले अनुसार भी बात कर रहे हैं, सबसे पहले लखनो का रुख कर लेते हैं, हमाए साथ आश्वणी दिवेदी लाइप जुड़ गए, रायपूर का रुख करेंगे, तो सतीष बहुत आपडेट रहेगी आपको उत्रप्रदेश में जो कोरोना का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है अगर बात करें साथ मार्च को तो उत्रप्रदेश में जो कुरोना पेशन्ट एक्टिव पेशन्ट की संक्याती वह 1647 ती जो इसमें बढ़कर के 31,947 हो चुकी लगबग 30, 30,000 के पास पेशन्ट एक महिने के भीतर जो लखन उत्रप्रदेश में आ गया है अगर बात करें सब्सक्राइब बात करें कुल टोटल आंकले के एक दिन की तो 6,023 जो एक दिन का मिला हुआ जो पिछली साल अगर बात करें पिछली साल पिछली साल सितंबर महिने में 11 सितंबर को यह आकला चुआ था उसके बाद फिर लगबग 6 महिने बाद फिर एक बड़ यह कुरोना हावी हो रहा है अगर टूटल मौतों का आकला देखे तो मौते बड़ी संख्या में हो रही है वही रिकावरी रेट की बात करें तो रिकावरी रैट पिछले 2020 के सतीश तीश टीक है कुछ टेकनिकल फॉल्स की वज़े से शायद हमारी आवाज वहां तक नहीं पहुच पारी है मुंबाई से भी हम अपडेट लेंगे लेकिन एक बार फिर से हम अश्वनी से अपडेट ले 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 अश्वनी जो आप अपडेट हमें दे रहे हैं अगर हम को लेकर ही बात कर हैं तो लोगों में जो जागरूता की कमी नजर आ रही थी आप तो लखनों में नाइट कर्फियू भी लग गया है और आंकडे भी तेजी से बढ़ रहे हैं किस तरीके से अब क्या समीकरन बैठेगा अगर उत्र प्रदेश में आंकलों की तो आंकले वाकई इस बार भायावा हैं क्योंकि पिछली बार 2020 की अफेक्शा 2021 में कहीं ना तेजी सरफ्तार से जो कुरोना संक्रिम बढ़ रहा है अगर एक महीने में 30-40 केसे नहीं कैसे साथ हैं तो वाकई में सोचने वाली बात है व दूसरे टाज्यों से जहें महराश्यों पंजाब हो दिल्ली से जो लोग आ रहे हैं उत्र प्रदेश में उन पर खासी नजर रखिया उनकी ट्रेसिंग कराया जाए उनको बाहर ना निकलने के लिए कहा जाए संधाया जाए इन चीजों पर बेहत ध्यान दिया क्योंकि जिस नकी मैं 10 12 यह और को स्वास्तव सेवां हो चर्मना जाएंगी आ जो लगातार मुकंद्र ने दिर्ष मेल हो तुक्र मुकंद्री में वुए द्शलूं लेवल टू लेवल तुरी होस्पिटल जो पुरानी पिछले साल बनाया गए थे जिनको लेकर के बैट संख्या बढ़ाई गए थे जो कॉरिंटीन सेंटर बनाया गए ते उनको एक बार फिर एक्ट्व किया जाए जिसको लेकर के टीम 11 की टीम एक टीम 11 है उसको भी निर्दे क्योंकि अभी तक जो 45 वर्स तक के लोग हैं उनका वेक्शिनेशन हो रहा था लेकिन अब उसको एज ग्रूप ही रखा गया लेकिन तमाम अन लोगों को इस से जोड़ा गया जाएं वो किसी संथा में काम करते हों या भी मेडिया से जुड़े लोग हो या पिर जो बाजारों में हाथ में डुकाने लगाते हैं उनको लेकर जिके ब्जासर किया रहा किकि यह वह लो‌ग अश्यूंष्ण राइपूर से सथीश्वल लगातार लाइव जूड़े हैं सथीश राइपूर की सतिय हम चानेगी कि का आउंकडे लगातार बढ़ी रहे तो दस हुजार जो पॉजिटिव मरीज के सामने आए हैं जो एक भायावा इस्टिव पैदा करते हैं यहां के लिए और सब्सक्राइब में अब तक कुल जी आंद नजर आ रही है। मुंबई में लोगडाउन लगाने के बाद भी रिस्टिक्शन लगाने के बाद भी लोग गरों से बड़ी संख्या में निकल रहे हैं को रोना के में एमफा कर जागा पर पालत नहीं हो रहा है अगर हम राज्य सरकार के अनुसार बात करें क्योंकि अब जो हफते के दो दिन हैं लोगडाउन की घूशना कर दी गई लोगों को लेकर जो चिंता है वो तो जाहिर सी बात होगी लेकिन लोगों में क्या इस बात की चिंता है कि सरकार उनको लेकर कितना सोच रही है जिस वज़े से आंकड़े बढ़ रहे हैं उस वज़े से आप लॉकडाउन भी लगाना पड़ा दो दिन में हफते जिस तरह से आकड़े बढ़ रहे हैं, गवर्मेंट कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम इस्टिशन लगा है जाए लोगों के, लिए मिनी लॉफडाउन लगाया, मिनी लॉफडाउन लगाने के बाद दिसकल जो चोविद लेंटर में मरीजों के आकड़े तामने चरीवान साथ हज कि लिए मिनी लॉफडाउन लगाया जाए लिए लोगों के आकड़े जब बढ़ रहे हैं, तो इसमें सबसे बड़ा हाथ अगर देखा जाए तो लोगों का है लोगों ने मास्क पहना छोड़ दिया महाराष्ट की वहार के पॉर्णा पर स्केजी से बढ़ रहा है और लेकिन इस्टिट्रिशनल पारेंट्टाइन के तिवर कम है कि कि गवर्मेंट को बाद गवर्मेंट हस्पिटल में नहीं बेड़ी ति बैलेंस में नहीं है ठीक है आनंद बने रहे हैं मेरट करूख करेंगे मेरट समाय साथ केके शर्मल लाइफ जुड़ो है केके मेरट किस्ति जानेंगे क्या आंकड़े कर रहे है कोमल बताओ मेरट की अगर 24 गंटे किस्ति देखी जाए तो 119 कोरोना संक्रमित मरीज मरें मिले हैं और दो मौते हैं एक 65 वर्षी है बुजर्ग की डेथ हुई है और एक 23 साल की युफ्ति की डेथ हुई है और दूसरा आस्पेक्ट देखा जाए अगर DMK बाला जी और CMO डॉक्टर अकलेश मोहल अस्पतालों का दौरा करने निकल पड़ते हैं महां की वेबस्ताइं देखने के लिए निकल तो जाहिर सी बात है कि करोना आउट आफ कंट्रॉल होता जा रहा है 119 का जो डेटा है लगातार ये दूसरे दिन तीन डिजिट में आया है ये अपने आप में हमको बताने के लिए काफी है कि मेरट में जब तक सक्टी नहीं की जाएगी तब तक करोना पर कंट्रॉल है जा लेकिन पर्शाशन नहीं जुका पुलिस नहीं जुकी यानि कि पुलिस अपर्शाशन की तरफ से सक्टी का दौर चुरू हो गया है लेकिन जनरल अवेरनेस जो होनी क्या ये थी वह अभी तक नदारत है अगर हम पैट में जाते हैं मंडियों में जाते हैं मंदिरों में जा और ऐसे में जो जाट का डाइडा है वो भी बरता जा रहा है हमारे पास अभी हमने बात करी थी मेडिकल अच्पताल के अधिकारियों से तो 11 लोग हम वैक्सिन के बारे में अपडेट लेंगे एक बार हम रायपूर का रुख कर लेते हैं सतीश हमाई साथ लगाता लाइब बन अभी तक 44,000 है और स्कल के जो एक्टिव केस्ते हैं 10,000 है जो एक भायावाज स्थी पैटा करते हैं जहां इस प्रतार के जो पाजिटिव केसों की संख्या बादी है यह चिंता जाना का है और आपको वतादू स्थी जो जो करणा संक्रमान उस्थी जो मरीजों की महुत ही वो तिरबंती यह जो स्थी जिस्वतार जो पाजिटिव केस के जो मरीजों की महुत ही यह चिंता जाना गए और जिसको देखते हुए राजसर्तान ने कल रायपूर में 10 दिनों के लागावाज स्थी पहले जो तुर्ग जिला है जहां पर लोग्से बादिशाई पाज के किणेशन के लिए वो तुर्टि का निवाज है वहाज स्थी आज वाब लगावाज तो आज है जो 25 वर्क पर के लोग है उनको लगाता वैक्सिनेशन दिया जारा और वैक्सिनेशन की क्कवी नहीं नहीं सफीड़ मैं जी चिक सतीशी बने रहे लखनों से हमाई साथ अश्वनी लगातार लाइब जुड़े हैं अश्वनी वैक्सिनेशन को लेकर एक बड़ा सवाल उठ रहा है मेरेट से हमाई साथ केके शर्मा जुड़े हैं उन्होंने बताया कि वैक्सिनेशन भी दम तोड़ता हूँ असा नजर आ रहा है अगर हम अने जो नोगे भी बात करने क्योंकि लंग लगनों से जो हम बात करते तो कई जो की इनफिर नर्मेशन रहे वहां से ब्लती है अनुड़ पर वैक्सिनेशन के बात तो उत्तर प्रदेश्वी दौर जारी है आलाकि अभी तक जो साट साल का पहली प्रभावित हुआ था लेकिन फिर मुख्यमंत्री ने ततकार संग्यान लिया है और जितने भी सेंटर्स बनाएगे हैं जहां पर इस्टोर बनाएगे हुए वहां पर ततकार प्रभाव से वैक्सीन की जो डोस थी वह पहुंचाएगी परयात्मा तरब में फिर एक बार रफ् वैक्सीन की रफ्तार क्या इतना बड़ा प्रदेश है जिस जहां पर इतनी बड़ी संख्या में लोग रहते हैं वहां पर अंतिम आदमी तक वैक्सीन पहुंचने में काफी लंबा समय लागा जिसको लेकर कि मुकुंत्री ने साब तरब कहा गए जितनी जल्दी हो सके प्र साथ इसाथ जो इंपॉर्टन स्ट्र में काम करना है जो फ्रेंट राइट हैं में काम करें उनको आगे रखाए उसके बाद जो दुकान सौप चलाते हैं या फिर शोरूम सलाते हैं या मॉल चलाते उन लोग है जहां पर आथ लोग भीड़़े खटा के होती है और यह संपर यहाँ समें चिन चुन चनण विश्य तो है ही और सरकार की कोशिश है यहाँ पर जादा देख रहे हैं सरकार के तरफ से यही कोशिश है के आँख्लों पर नियंतरण पाया जाए और साथी साथ सक्ती भी की जा रही है अब राज के यूपी के अगर हम बात कर ले तो तीन ऐसे जहां पर नाइट कर्फ्यू भी लगा दिया गया है हमें एक वार फिर से मेरेट करूख करेंगे के के आप वैक्सिन को लेकर जो जानकारी दे रहे थे वो पूरी करें जी हाँ मैं कोमल आपको बता दू कि वैक्सिनेशन की कुछ प्राइमरी हेल्फ सेंटर्स पर कमी पढ़ रही है यह हमें ऑफ दर रिकॉर्ड हमें डॉक्टर्स ने बताया है हमने जब करोना के लगातार मरीज बढ़ रहे थे तो हमने पूछा कि वैक्सिनेशन का रेट किया है तो उनोंने बताया कि वैक्σιने जब से 45 से ज़ादा की लोगों का वैक्सिनेशन शुरू हुआ है तब से लोगों में काफी उद्सा है और इसलिए ही वैक्सिनेशन की अब कमी परती जा रहा है और जब हमने मेडिकल में जाकर पता नहीं को मल ये बात इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आगे आने वाले दिनों में कुछ मौत के आकड़े बढ़ सकते हैं 11 लोग oxygen पर है और serious cases में L1, L2 अस्पतालों का दौरा किया जा रहा है और night curfew की planning की जा रही है लगातार दूसरे दिन शैकड़ा लगा है करोना के वाइरस संक्रमेत मरीजों का वहीं पर DMK बाला जी और CMO अकलेश मोवने जितने भी private hospital है उनके डॉक्टर से बात करिये वहाँ की वेवेस्था देखिये उसी feedback को लेकर हम आगे बहुते है masking को लेकर यहां पर एक वरद अभी आन चलाए जा रहा है IG परवीन कुमार के नेतरुत में SSP अजैसानी के नेतरुत में और उसके result भी देखने को मिल रहा है लेकिन public के बीच में जो awareness होनी चाहिए थी masking को लेकर social distance को लेकर और जल्द से जल्द एक प्रभावी योजना बनाने के लिए कहा है वहीं vaccination की जहां जहां पर कमी हो रही है जहां टीक है जल्दी जल्दी जादा जादा लग रहे है वहां की chain cold जो store है वहां से उसकी आपूर्ती के लिए उन्होंने प्रयास भी तेज कर दी है तो देखा जाए कि मेरट परचाशन में जहां एक सरफ करोना के बलते हुए मरीजों को रोकने की सबसे बड़ी चुनौती है वहीं vaccination का rate जो है उसको भी बरकरार रखने की चुनौती है और ऐसे में अगर जंता थोड़ा सा सहयोग दे दे masking और social distance की बात कर ले तो काफी पायदा होगा स्कूलों में हमारी स्कूल के प्रबंदकों से बात हुई है स्कूल के प्रबंदक भी चटी से लेकर बारवी तक के स्कूल खोलने के पक्ष में आ रहे है जिसको डी एन के बाला जी ने ठंडे बस्ते में डाल दिया है लेकिन यही स्कूल प्रबंदक और दूसरी अथार्टी जो है वो करोना के बरते हुए आकड़े को नहीं देख रही है हमने यहाँ पर रोडवेज और रेलवे स्केशन पर जाकर देखा वहाँ पर परशाशन की तरफ से प्रापधान किये गए है जिससे जो लोग यात्रा कर रहे हैं उनके पास करोना का सर्टिफिकेट हो की करोना नेगेटिव है तब ही वो यात्रा करें तो पुलिस आप परशाशन को तो फुल नंबर है जनता पिछली हुई है कुमन चीक है केके बने रहे हैं आप हमारे साथ महाराज से एक बार फिर सब्जेट ले लेंगे आनंद इस तरीके से हम आंकडों को लेकर अगर बात करें तो मुंबई की सिती आपने बताई अनिजलों की विस्तिती बताई अब अगर हम वैक्सिनेशन को लेकर अगर सवाल पर इस तरीके की तस्वीरें है इस जाजी जवर्मेंट का सब्सक्राइब आप आने वाले चार पाज दिनों सब्सक्राइब इतना स्वाइब इस ने विए ने भी आए कि यदि दौर सम्सक्राइब अगर हम उत्राखंड के ओल वर इस तती जाने तो अंकड़े क्या कह रहे हैं और कैसी तयारिया है क्या कुछ है अगर अगर उसके पहले हैं तो जो बढ़कर ग्यारा सो से उपर जा रहे हैं और जो एक्यूट के विए उनकी शंख्या बढ़कर के चार लाज के करीप हो गई हैं अगर इसके व्यास्ताओं के इसाफ से हम देख रहे हैं तो जो एक्टिव केसिज हैं और जो व्यूस्ताओं की व्यूस्ताओं की व्यूस्ताओं तक है उत्तोरा खड़ में हैं और चार्सों पंद्रा आइसोलेशन सेंटर है जो व्यूस्ताओं को लेकर भी परिशानियां दिख रहे हैं क्योंकि कुम्ब पर कोरोना का बड़ा खत्रा नजर आ रहा है क्योंकि ऐसे में हम कुम्ब में जो मौजूद अधिकारी हैं वो भी उनको भी काफी जादा संख्या कोरोना पॉजिटिव मिल दे फाहिम अबराल शुक्रिया बहुत इन तमाम जानकारे हो के लिए आनन आपका भी शुक्रिया किया आपका शुक्रिया तमाम अपडेट हम तक पहुछाने के लिए तो कोरोना के आंक्डे बहुत तेजी पकड़ चुके ऐसे में देश भर की बात करें तो 1,26,000 से जादा आंकड़े आए हैं सामने पिछले 24 घंटे में मौत के आंकड़े काफी तेजी से बढ़े राजिवार बात करें तो महरास रूपी 36 गड़ तो फ़लाल इसके साथ इतना ही देखते रहें न्यूस वान इंडिया